Evening everyone. चलिए, तो आज हमारा ये Day-1 है स्पीकिंग का। ऐसे हम लगभग एक महीना प्रैक्टिस करेंगे, जोरदार प्रैक्टिस स्पीकिंग की, ताकि आप लोगों की स्पीकिंग बहुत अच्छी हो सके। तो आज Day-1 में हम क्या क्या करने वाले हैं पहले ये समझ लीजिए। आज Day-1 में हम एक तो वोकेब, एक अपना रूल की स्पीकिंग कैसे बोलते हैं, ट्रांसलेशन कैसे करते हैं, उस पर हम डिस्कस करेंगे, और फिर हम टॉपिक बोलना भी आज से ही शुरू करेंगे। ठीक है, तो मैं सबसे पहले आपसे क्या करूंगा, मीनिंग्स पूछूंगा। मीनिंग कैसी, जैसे जो ज्यादातर यूज होती है हमारे बोलचाल में, ऐसी मीनिंग्स और मेन वर्ब। एक्चुअली मीनिंग भी इंपॉर्टेंट है, मेन वर्ब भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेन वर्ब के बिना कोई भी सेंटेंस नहीं बनाया जा सकता। जैसे मैंने कहा मैं पढ़ा रहा हूं तो I am teaching, तो टीचिंग क्या है यहां, मेन वर्ब है। तो बिना टीचिंग यानी कि एक्शन जो वर्ब होती है वो बहुत ही जरूरी होती है, और मीनिंग भी जरूरी होती है कि किसको क्या बोलते हैं हमें पता होना चाहिए। और तीसरी चीज होती है हमारी कि डेली यूजेज सेंटेंसेस। कई बार क्या होता है कि कुछ सेंटेंसेस तो हम सीख लेते हैं कि ट्रांसलेट करके बना देते हैं, कि टेंस का रूल देखा उससे बना दिया। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो I am teaching, वह लिख रहा है तो he is writing. लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो हमें याद करने पड़ते हैं, तो ऐसे सेंटेंसेस इनको बोलते हैं डेली यूजेज सेंटेंसेस। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो सब लोग रेडी?
Yes sir.
चलिए, तो मैं सबसे पहले आप लोगों से एक फाइल दी थी मैंने आपको, हाँ सबके पास है फाइल? एक फाइल दो मेरे पास, ठीक है। ये मेन वर्ब की फाइल है, इसमें 800 मेन वर्ब है, क्लियर। और ये हम लगभग 10 से 12 दिनों में कंप्लीट करेंगे। आज मैं पूछने वाला हूं आपसे ए से रिलेटेड मेन वर्ब के बारे में, तो आप लोग जल्दी जल्दी बताते चलना, फिर मैं मीनिंग पूछ रहा हूं। मैंने कल आपको याद करने को दिया था। चलिए, पहला है अवेक।
जागना।
अवेक मीन्स जागना, वेरी गुड। अलाउ, अनुमति देना, वेरी गुड।
अनुमति देना।
एक मिनट मैं माइक ले लेता हूं। हाँ, आप बताएं। एब्यूज, गाली देना, बहुत बढ़िया।
गाली देना।
एब्यूज मतलब गाली देना। एग्री,
एग्री, एग्री मतलब मानना।
मानना, बिल्कुल सहमत होना। एग्री मतलब सहमत होना, बिल्कुल। अपॉइंट,
नियुक्त करना।
नियुक्त करना, बहुत बढ़िया। अपॉइंट मतलब नियुक्त करना। अरेस्ट,
कैद में लेना।
कैद में लेना, गिरफ्तार करना, इसको बोलते हैं अरेस्ट। अटैक, आक्रमण करना, वेरी गुड।
आक्रमण करना।
अरेंज,
अरे सजाना, व्यवस्था करना।
व्यवस्था करना, बहुत बढ़िया। अरेंज मतलब व्यवस्था करना। एश्योर,
एश्योर, एश्योर मतलब
भरोसा दिलाना।
हाँ सर।
हाँ एश्योर भरोसा दिलाना, वेरी गुड।
भरोसा दिलाना।
अनाउंस, घोषणा करना।
घोषणा करना।
अनाउंस का मतलब घोषणा करना। तो ये हमारे अगले बंदे हैं हमारे पास। अराइव,
अराइवल का
पहुंचना, वेरी गुड। अराइव मतलब पहुंचना। अवॉइड, टालना, वेरी गुड।
टालना।
अवॉइड मतलब टालना। एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब मतलब सोखना, एब्जॉर्ब मतलब सोखना।
सोखना।
और नेक्स्ट आप बताइए, Arrange,
Yes sir. व्यवस्था करना।
व्यवस्था करना, बहुत बढ़िया। अरेंज मतलब व्यवस्था करना। आप बताएं, एडमायर, प्रशंसा करना, बहुत बढ़िया।
प्रशंसा करना।
एडमायर मतलब प्रशंसा करना। एनॉय, चिढ़ाना, एनॉय मतलब चिढ़ाना।
चिढ़ाना।
अट्रैक्ट,
अपनी ओर आकर्षित करना।
आकर्षित करना, बहुत बढ़िया। तो ये हमारी ए से रिलेटेड मेन वर्ब थी कुछ जो हमने आज आप लोगों से पूछी। तो अच्छे से कल फिर से याद करके आना और कल मैं एक बार दोबारा पूछूंगा, क्लियर। और चलिए अगला हम बात करेंगे, ये था मेन वर्ब। अब डेली यूजेस सेंटेंसेस, एक फाइल मुझे दीजिए पूछने के लिए। चलिए अगला है डेली यूजेस सेंटेंसेस, तो मैं आपसे पूछ रहा हूं, जल्दी जल्दी बताते चलना। हाँ जी, are you ready? Great, okay. क्या हुआ?
What happened?
What happen, क्या हुआ? What happen, very good.
What happened?
क्या होगा?
What will happen?
What will happen, very good. मुझे देर हो रही है, I am getting late, very good.
I am getting late.
मेरी बात सुनो, listen to me, great.
Listen to me.
Next आप बताइए, ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है।
Honesty is the best policy.
Honesty is the best policy, बहुत बढ़िया। और आप बताएं, क्या तुम मेरा साथ दोगे?
Will you favor me?
Favour me, will you favour me, very good. Will you favour me. क्या तुम पागल हो गए हो?
Are you mad?
Are you mad, very good, very good, great. सब आपकी मेहरबानी है।
It is your
So kind of you, so kind of you, ये सब आपकी मेहरबानी है, बहुत बढ़िया।
so kind of.
एक मिनट रुकिए,
Wait, just wait 1 minute.
just a minute, just a minute, ये याद रखना, जस्ट अ मिनट। यदि ऐसा बोला 10 मिनट रुकिए तो जस्ट 10 मिनट, एक दिन रुकिए तो जस्ट अ डे। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। औकात में रहो, हाँ जी अगला, औकात में रहो, mind your own business, mind your own business, औकात में रहो, माइंड your language, है ना, अपने काम से काम रखो, उसको बोलते हैं माइंड your business.
Mind your own business. Own business.
क्या बोलते हैं?
Own business.
Mind your business. अच्छा, बहुत बढ़िया। आप बताएं, एक मिनट रुकिए, just a bit, just a minute, just a minute.
Just a wait.
आप बताएं बेटा, कभी मेरे घर पर आना,
Please come my at home.
Some time drop in my home, some time drop in my home, या some time come in at my home, इस तरह से हम बोल सकते हैं। अच्छा आगे बताइए, क्या तुम पागल हो गए हो?
Are you mad?
Are you mad, very good, क्या बात है। नेक्स्ट, पागल मत बनो, don't be silly, very good.
Don't be silly.
थोड़ा जोर से बोला करें। शोर मत करो,
Don't make a noise.
Make a noise, very good. क्या तुम्हें पक्का पता है?
Are you sure?
Are you sure? बहुत बढ़िया। तो ये था हमारे डेली यूजेस सेंटेंसेस। तो और अच्छे से आपको याद होना चाहिए, एक बार कल मैं दोबारा पूछूंगा। क्लियर? चलिए, ये दो राउंड हो गए हमारे, एक हमारा मेन वर्ब का और दूसरा डेली यूजेस सेंटेंसेस का। हाँ जी, मीनिंग की फाइल है किसी के पास? चलिए अब हमारा तीसरा राउंड शुरू होता है, यानी कि daily uses meaning, daily uses meaning. तो रेडी हो? ग्रेट, ऐसा ही जोश दिखना चाहिए। आप बताएं, समथिंग, वेरी गुड, समथिंग कुछ, नथिंग कुछ नहीं, नथिंग मतलब कुछ नहीं, वेरी गुड।
कुछ। कुछ नहीं।
एनीबडी
कोई।
कोई, एनीबडी कोई, नोबडी कोई नहीं, एवरीबडी
कोई नहीं।
सब कोई।
सब कोई, वेयर, What,
कहाँ?
क्या?
when, व्हेन मतलब कब, व्हेन मतलब
कहाँ?
कब,
कब, ध्यान देंगे। वाई क्यों, very good very good.
सर इससे पूछो क्यों?
Which कौन सा या कौन सी, वेरी गुड।
कौन सी?
Who,
कौन,
हु मतलब कौन, very good very good. How many कितने, how many कितने, how much कितना, how much, देखो how many कितने, how much कितना।
कितना? और कितना?
How many countable चीजों के लिए यूज करते हैं और how much uncountable के लिए यूज करते हैं। अच्छा नेक्स्ट, what else
और क्या?
और क्या, वेरी गुड। Who else
और कौन?
और कौन, वेरी गुड। How else और कैसे, very good.
और कैसे,
How many else
और कैसे, और कितने।
और कितने, How many else meaning. ये सारी चीजें मैंने 20-20 डिस्कस किया क्योंकि 20 स्टूडेंट है तो उसके हिसाब से 20-20 हमारे ये हो गए। तो ये तीन राउंड हो गए हमारे। पहला हमने किया मेन वर्ब, तो कल आपको फिर से एक बार याद करना है। दूसरा किया हमने डेली यूजेस सेंटेंसेस, और तीसरा हमने बात किया किसके बारे में, मीनिंग के बारे में। क्लियर? हमारे बहुत सारे ऑडियंस भी देख रही है, वो भी आप लोग भी याद करते चलना है ये चीज़ें, और जो भी हम एक्टिविटी करवा रहे हैं इनको आपको भी रिवाइज करना है। और ये जो फाइल मैं आपको पूछ रहा हूँ इनको, ये फाइल का पीडीएफ आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। मैंने सारे पीडीएफ नीचे दे रखे हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जाके उनको डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि जब भी आप क्लास लो तो आप भी पीडीएफ खोल के वहाँ बैठे, ताकि आपको वो चीज़ें रिकॉल होती रहे, याद आती रहे। क्लियर? ये चौथा राउंड हमने जैसे बताया था क्या करेंगे हम लोग। अब आपको मैं ट्रांसलेशन के कुछ रूल पूछूंगा जो आपको प्रैक्टिस करनी है। मैं आपको पहले बताऊंगा, समझाऊंगा, फिर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। रेडी हो? Yes sir. अब आती है बात किसकी, रूल की, कि भाई ट्रांसलेशन के रूल भी हमें पता होने चाहिए, तभी हम लोग अच्छे से ट्रांसलेशन कर सकते हैं किसी भी चीज़ का। तो अब मैं आपको जल्दी जल्दी मैंने रूल करवाऊंगा और आपको उसका आंसर देना, प्रैक्टिस करेंगे हम साथ में, जस्ट 5-7 मिनट लगेंगे। क्लियर? तो चलिए अब हम बात करते हैं कि सेंटेंस बिल्कुल स्टार्टिंग से ले रहा हूं, ये Day 1 है इसलिए बिल्कुल स्टार्टिंग से।
बात करते हैं सेंटेंसेस की। सेंटेंसेस क्या होते हैं, तो आपको कौन बताएगा सेंटेंसेस क्या होते हैं? हाँ
Sentence is a group of words which gives us complete sense.
बिल्कुल सही है। Sentence is a group of words which gives us complete sense. भाई शब्दों का ऐसा समूह जो कुछ मतलब दे सेंटेंस कहलाता है। मैं कुछ बोल रहा हूं, आपको समझ में आ रहा है, वो क्या है? सेंटेंस है। हाँ, तो अब बात करते हैं कि सेंटेंस दो तरह से बनाते हैं हम, एक मेन वर्ब के साथ, एक बिना मेन वर्ब के। मेन वर्ब के साथ कैसे? जैसे मैंने कहा मैं लिख रहा हूं, तो मैं लिख रहा हूं यानी कि एक्शन हो रहा है यहां, I am writing, तो राइटिंग क्या है? मेन वर्ब है। जैसे मैंने कहा मैं कमरे में हूं, I am in the room, तो यहां क्या है? यहां विदाउट मेन वर्ब है, क्योंकि एक्शन ही नहीं हो रहा है कोई। तो एक्शन नहीं होगा तो उसमें भी हम is am are was were लगा सकते हैं, और एक्शन के साथ भी is am are was were will be shall be लगा सकते हैं। तो आज हम सीखेंगे केवल विदाउट मेन वर्ब सेंटेंस। तो विदाउट मेन वर्ब सेंटेंस में सबसे पहले is am are, क्या आता है? Is am are. अच्छा, is am are कब लगाते हैं? है के लिए। ध्यान देना, है कि जब भी बात होगी तो is am are का यूज करेंगे। वॉज वर कब लगाते हैं? था के लिए। Will be shall be कब लगाते हैं? होगा के लिए। बहुत बढ़िया। अच्छा, can be कब लगाते हैं? ग्रेट, हो सकता है। और could be हो सकता था। और मस्ट बी should be होना चाहिए। क्लियर? जब भी हम ऐसी बात करेंगे, जैसे मैंने कहा तुम्हें घर पर होना चाहिए, तो you should be at home, इस तरह से बन जाएगा। तुम्हें स्कूल में होना चाहिए था, तो you should at school, इस तरह से आपका हो जाएगा। बात यहां समझ में आ रही है कि नहीं? अब इसके एग्जाम्पल बनाने के लिए रेडी हो? चलिए मैं पूछ रहा हूं जल्दी जल्दी से, आप लोग बताते चलना। जैसे मैंने कहा क्या ये तुम्हारी किताब है?
Is this your book?
Is this your book? Very good, बहुत बढ़िया। आप बताएं, ये मेरी किताब नहीं थी।
This is not my book.
ये मेरी किताब नहीं थी।
This was not my book.
This was not my book, क्योंकि यह था की बात हो रही है तो वॉज लग जाएगा, नॉर्मल सी बात है। चलिए, ये दोनों मेरी दोस्त नहीं है।
They both are not my friend.
They both are not my friend, बिल्कुल सही है, आपने बहुत अच्छा बोला। आप बताएं, एक राजा था।
There was a king.
There was a king, एक राजा था। ये देखिए, जब भी नंबर की बात की जाएगी, नंबरिंग की, जैसे मैंने कहा 5 किताबें हैं, एक राजा था, एक लड़की है, 2 लड़कियां हैं, एक लड़का था, कितने आदमी थे। जब भी हम नंबरिंग की बात करते हैं तो देयर से सेंटेंस शुरू करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने कहा 5 लोग हैं तो there are 5 people, clear. चलिए आप बताएं, 5 लोग थे,
There are five.
there were, There were 5 people.
There were five people.
अब यहां वर लगेगा क्योंकि पीपल प्लूरल है। बात समझ में आ रही है? आप हम बताएं, इस कमरे में कितने लोग हैं?
How many people in this room?
How many people are there in this room? How many people are there in this room? इस तरह से बन जाएगा। आप बताएं, जैसे क्या आप ठीक हो?
Are you fine?
क्या तुम्हें पक्का पता है?
Are you sure?
Are you sure? इस तरह से बन जाएगा। मैं कमरे में नहीं था।
I am not.
I was
I was not at room.
I was not in room, इस तरह से बन जाएगा, है ना। आगे बताइए, तुम्हें घर पर होना चाहिए।
You are at a home.
You should be at home.
हाँ, you
Very good. You should be at home. तुम्हें घर पर होना चाहिए, इस तरह से हो जाएगा। पापा ऑफिस में थे।
Father was in office.
Father was in office. बहुत बढ़िया। आगे बताएं आप, क्या ये किताब आपकी नहीं है?
क्या ये किताब आपकी नहीं है? Is your
Is this book not yours?
Is this book Not your.
इस तरह से बन जाएगा। आप बताएं, संदीप मेरा दोस्त है।
Sandeep is my friend.
Sandeep is my friend. आगे, मेरा बैग ऑफिस में है।
My bag is in office.
My bag is in office. Very good. आप बताएं, एक लड़का था।
There was
a boy. There was a boy. एक लड़का था, यानी कि पास्ट की बात हो रही है, वॉज लग जाएगा, एक ही लड़का था इसलिए। आप बताएं, वह इस समय स्कूल में हो सकता है।
They have in this.
He
is that time in school.
वह इस समय स्कूल में हो सकता है, तो क्या हो जाएगा? कौन बताएगा? हाँ,
He can be in school at this time.
He can be in school at this time, ये हो जाएगा। ध्यान रखेंगे, can be का यूज करेंगे क्योंकि सकता है आ रहा है, है ना। वह स्कूल में हो सकता है। चलिए आगे बताएं आप, वह तुम्हारा दोस्त हो सकता था।
He can be
ही सकता था।
He could be your friend.
He could be your friend. Very good. He could be your friend. आगे आप बताएं, तुम्हें मंदिर में होना चाहिए।
You should in temple.
You should be in temple. इस तरह से। किताब घर पर होनी चाहिए।
Book
should be
should be in home.
In home या एट होम। ठीक है, चलिए बहुत चलिए, तो ये था हमारा विदाउट मेन वर्ब सेंटेंसेस का प्रैक्टिस। तो आप लोगों को घर पे भी करनी है ये, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल बनाने हैं। ठीक है, वह घर पे था, वो घर पे होगा, वो घर पे होना चाहिए, हो सकता है, इस तरह के बहुत सारे सेंटेंस आपको प्रैक्टिस करने हैं। तो ये था आज का हमारा विदाउट मेन वर्ब सेंटेंस। और जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं वो आप लोग भी घर पे प्रैक्टिस करना इसकी। आज हमने is am are was were will be shall be, एक बार मैं रिपीट करूंगा, आप बोलना मेरे साथ। क्या पढ़ा आज? Is am are है के लिए, is M R है के लिए, was were, will be shall be, can be, could be, must be should be. Great. ये हमने आज पढ़ा और सबको याद भी हो गया होगा। बस अब प्रैक्टिस करनी है इसकी। क्लियर?